बगेर पत्र भेजे ही मतदाता सुची से लोग के नाम कटे रहे। बात्र मतदाता हैं पांच राज्यों के वो भारत निर्वा चनायोग और जिनादीकारी और संबंदित एस्टियम और तैसिलदाग इनके खिलाब क्रिमिनल मुगदमा दाखिल के लोग हैं सैनिक उनके वोट पहले बहुत कम मात्राम आते थे लेकिन इस बात 5577778000 वोट जो है अधिकारी दोसी हैं उनके लिए कठोक कदमा तीसरा आदमी हर दूसरा आदमी ये खहरा है कि फला पार्टी जीत जाएगी यदि इमानदारी से मत गड़ना हो जए मैं हूँ शकील अमद और आप देख रहे हैं नियूस मैक्स आज उत्ता परदेश के साथवें और आटवें चरन की भी पोलिंग समाप्थ हो चुकी है और अक्सर तमाम फेस में ये देखने में आया है कि कहीं न कहीं वोटिंग लिस्ट से लोगों के नाम गायब है अक्सर ये देखने में आता है कि अलेक्शन कमिशन के जरीए अभियान चलाया जाता है वोटिंग लिस्ट में नाम जोडने के लिए उसका बकायदा पुरी तरह से अख़बारों में और होर्डिंग्स लगा लगा करके उसकी पबलिसिटी की जाती है कि जो लोग नए वोटर बनना चाहते हैं वो एपलाई करें और फला फला जगा कैम्प लगा हुआ है जो लोकल विधान सबा होती है वहाँ जगा जगा पर उसके आफिस होते हैं जहां फॉर्म भर करके लोग अपना नाम वोटिंग लिस्ट में डलवा सकते हैं लेकिन क्या आपने कभी ये सुना है कि वोटिंग लिस्ट से नाम कटने का कोई अभियान चलाया जा रहा हो जी हां इस तरह का अभियान हर अलेक्शन से पहले चलाया जाता है और ये नहीं किसे मोदी सरकार में बलके इस से पहले भी हमेशा इस तरह की अभियान चलते रहें जिसका किसी को कोई अंदाजा नहीं होता और जब पॉलिंग वूट पर वोटर पहुंचता है तो उसको बताया जाता है कि आपका नाम वोटिंग निस्ट में नहीं है इस तरह की शिकायते इस बार भी सामने आई है और किस तरह से पूरा गया खेल चला है क्योंकि पिछले दो तीन अलेक्शन से ये देखने में आ रहा है खास्तों से 2014 के बाद जब किसी भी विधानसभा चुनाव में बीजेपी की जीत होती है तो उसके बाद कहीं न कहीं EVM के उपर सवाल खड़ा होता है तो शायद इस वज़ा से अभी EVM को लेकर सतर्क हो गई है बीजेपी अब दूसी तरह से खेल करने शुरू कर दिया है कई खेल इसमें हो रहे हैं क्या क्या खेल हो रहे हैं इसी पर बात करने के लिए हमारे स्टूडियो में एक खास महमान मौजूद है अड़ोकेट राजकुमार जो सुप्रिम कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं उसके अलावा एक सम्विधान बचाओ अभियान के नाम से एक संस्था भी चला रहे हैं उसी के तहत ये पूरा इस पर काम कर रहे हैं कि किस तरह से इस खेल को उजागर किया जाए स्वागत है अड़ोकेट साहब राजकुमार साहब का क्या कहना चाहेंगी जिस तरह से मैंने अभी इंट्रो में कहा आपने मुझसे अभी बात करते हुए बताया कि किस तरह से वह एक अभियान चलाए जाता है अभियान चाहरा मतदात है नाम धू रिष्टा लिष्ट से जाते हैं वेदान सवान को पहले यह जो पांच राज्जों चुनाओ हो रहे हैं इन पांचो राज्जों futures ने चुनाओ कि से 31 अक्टूबर 2021 तक वोटर डिलीशन अभियान चलाया गया था और जिसमें सामदाम दंड भेद सताधारी पार्टी उपयोग करके अपने विरोधियों के वोट काटने का जो है इसको हम अभियान तहेंगे कि वो अपने विरोधियों के वोट इसमें से काटते थे उनके पन्ना परमूख होते हैं जो निगरानी रखते हैं कि कौन ओट हमारा है कौन हमारे खिलाब पड़ेगा तो ओट च्छाटे जाते हैं बाकाइदा और च्छाट को ओटों को काटने का अभियान चराया जाता है इस बार यह जो अभियान शुरू हुआ तो हमारे कलाइट थे राकेश कुमार जो अभूपूर गाजयवाद के निवासी थे उन्होंने इस पर जो है जैसे अभियान शुरू हुआ और इसके एक मैने बाद एक RTI जो है प्तरप्रदेश के 75 जिलाधिकारियों से जो हैं लगाई जिसमें उन्होंने पुछा कि आप तक कितने मरतक मतदाताओं के नाम चिन्नित हो चुके हैं कितने सिफ्टिड लोगों के नाम चिन्नित हो चुके हैं और कितने डुब्लिकेट ओटों के नाम चिन्हित हो चुके हैं तो हाला कि उनको इस पवित्र काम को करने के लिए एक लखनों के जिलादिकाली दुवारा बहुत भद्दी भद्दी गालिया भी सुननी पड़ी लेकिन वो अपने मिसन पर लगे रहे और लगातार दबाव बनाया और उन्होंने कहा भारत रिर्मा संगायों से पुछा कि कितने लोगों के नाम आपने चिन्हित कर लिए और दूसरा सवाल हमने पुछा किसी भी वेक्ति का नाम वोटर लिट से डिलिट करने के लिए उसके घर पर रजिस्टर्ड दाख से पत्र भेजने का प्राविदान है लेकिन आज तक भेजा नहीं गया इस बार भी कुछ जिलादिकारियों ने सिकायतों के बाद कुछ लोगों के घर पे पत्र भेजे हैं लेकिन अधिकांस ते बगेर पत्र भेजे ही मतदाता सुची से लोगों के नाम कटे गए हैं जिसकी हर जिले सज़ए सिकायते जो है तो इसका मतलब यह है कि पहले उनको लेटर भेजा जाता है, अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि आज तक आपने वह लेटर नहीं देखा होगा, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो मुझे सुन रहे हैं, और उनका वोटिंग लिस्ट से अचानक नाम गायब हो गया, ले लेटर नहीं गया, लेटर जाने के बाद भी जो हैं एक तन से उसका नाम नहीं काटा जाएगा, उसके बाद जब उसकी सूचना आजाएगी, कि वहाज़ी मर चुका है, उसके बाद भी तैसिलदार मौके बजागा सब्धापन करेगा, उसके बाद ही उसका नाम वोटर लि कि जिन मतदाताओं के नाम वोटर लिस्ट से डिलिट किये गए हैं और जिनके पास जो पात्र मतदाता हैं पांच राज्जों के वो भारत निर्वाचनायोग और जिला दीखारी और संबंदित एस्टियम और तैसिलदार इनके खिलाब क्रिमिनल मुकदमा दाखिल करें चोंक इस तरह से असली लोगों का वोट काटने वालों को नेयले के मादधम से दंबित नहीं किया जाएगा लोग तंतर में जो मतदाता है उसकी कीमत मुक्खे चुनायों से जाद है इसके रावा देखने में या आता है कि बैलेट पेपर से उन लोगों का वोट डाला जाता है ज जो चुनाओ डूटी में खास्तोर से पुलिस परसनल्स हों या उसके अलावा जो आर्मी के लोगों होते हैं उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से बिहार में पूरा इसको लेकर के खेल किया गया था बैलेट पेपर देखिए नंबर एक पोलिंग पार्टी वोट ड जक्सा करते हैं और इस बार दो सरेड़ी और बढ़ाई गई है एक 80 मर से अधिकायू के लोग और विकलान जो हैं इनकी 2 सरेड़ी और बढ़ाई गई हैं इस परकार 5-6 सरेड़ी यां ऐसी बना दी जिनके बैलेट पेपर से और भूट होते हैं और वह बैलेट पेपर उनक जिदान समय में मतार करा लिया रहा महां अजेंट की वेवस्ता नहीं की गई है जो मत पेटी है मत पेटी को ट्रेजरी में रखा हुआ है उसको इस्ट्रोंग रूम में नहीं रखा गया है जबकि जब एवियम मसीन से वोट पड़ता है तो उस वोट को परत्यासियों के सामने और ऑफजर्वर के सामने वो सील किया जाता है लेकिन ये पूरी तरह से परसासन के हाथ में है और परसासन के जो अधिकारी फिलाल वर्तमान में तैनात कर रखे हैं दिन पाच और राज्जों में इनमें जो सत्ताधारी पार्टिया थी जिए वो किसी भी सत्ता की थी उन्ह चुनाओं में चीफ सेकर्टीर बहुत सारे अधिकारियों की तैनाती में बदलाओ किया गया था और पिछली बार ही दब चुनाओं हुआ था था तो 2017 का अखिलेश सरकार थी बहुत सारे अधिकारी बदले गए थे लेकिन इसमार चुनाओं उन्हें जो अधिकारी भाजप ने तैनात कर दिये थे उन्हें अधिकारियों से काब चलाए गया और तो सिकायते में की गई है अधिकारियों की उस पर भी जाया कफोरता से कदम नहीं उठाई गई आर्मी परसंस का आप बता रहे थे कि विधान सबह में पर विधान सबह तक्रीबं 5000 वोड बनाए गए ग वोड हैं बताय जा रहे हैं जब कि इतने वोड होते नहीं है इसके लिए मैं चुनायों से यह गुजारिश करूंगा कि चुनायों सभी जितने भी वोड पड़े हैं आर्मी वालों के भी जिसमें मतदान कर भी हैं उनके भी हैं आसी पलस आयू वालों के भी हैं, कोविड पेसेंट के भी हैं, इन सब मतदाताओं का डाटा चुना मतदाना से दो तीन दिन पहले, यानि कल को सबी परत्यासियों को उपलब करा देना चाहिए, और जो मतदान हुआ है, उसका बूत वाल डाटा, किस बूत पर कितने ओट पड़े हैं, ये सबी परत्यासियों को भी दे देना चाहिए, और देश की जनता, परदेश की जनता, मतदाता जो बड़ा होता है, उसको कोई शक हो तो उसको काउंट करा लिया जाए यह कहा गया कि हर बूत पर एक मशीन को काउंट किया जाएगा ताकि यह तैप पकर पाएं के कहीं कोई गड़बड़े नहीं हुई है उसके बाद सुप्रिम कोट पहुंचे तो सुप्रिम कोट ने गहा कि पांच मशीनों को चैक क तो उसको किस तरह से आप देखते हैं, क्या हर मशीन को काउंट करना चाहिए, अगर हर मशीन को काउंट करेंगे तो फिर तो बैलेट पर पेपर करा लिजे। देखिये, इवियं से चुनाव कराना चाहिए, प्रतकिरिया तो सबसे पड़िया गया बैलेट बैका और बैलेट पेपर की है, जो दुश में सबसे विश्वस्न ये पदती बैलेट पेपर और बैलेट बोक्स हि और यदि सरकार अपनी हड धर्मितार अपनी जित साहक और हलाकि सुप्रिम कोर्ट ने 5 पोलिंग इस्टेशन की विवीपेट मसीन से मिलान करने के आदेश पारित की थे 2019 में लेकिन 2019 के लोक सबाचुनाओं में भी पूरे देश में 5 पोलिंग इस्टेशन के स्थान पर 5 पोलिंग भूद का ही मिलान किया रहा और वो पांच पोलिंग बूत का मिलान भी मत गर्णा के बाद किया रहा जब महां से हारने वाले विपक्सी प्रत्यासी सब चले गए थे उस समय उसका मिलान हुआ और उसके जो पेपर्स हैं जो तमाम आये हैं सामने निकल गए तो वो अधुरे हैं उस पर ऑब्जरवर के रहा है इसमें चुनाः योद को भहत मेहनत करने के जोरध है और पार्टी और राजनीती से उपर उठके चुनाः योड को कड़े कदम उठाने की जोरध है और जो लोग अधिकारी दोस्टी हैं उनके लिए कठोड कदम उठाएं तबही जह 상태 है यह चुनाः पार्टी जी जीत तो हमारी पार्टी जाएगी पर अधिकारियों का भुरुस्ता नहीं है अब यह भुरुस्ते की जिम्मेदारी भारत निर्वाचनायोग की है लोग सेवक किसी पार्टी का नहीं होता है लोग सेवक इस देश का होता है उसके जो तनखा मिलती है वो देश के प्रतेग नागरिक के दिये गए टैक्स से उसकी तनखा जाती है उसको पार्टी जाती धरम उससे उपर उटकर जो है निस्पक सुतंत और पार्ट दर्शी चुनाव पर आना काईए हमारे समिधान में भी शुक्या राजकुमार साब हमसे बात करने के लिए जिस तरह से राजकुमार साब ने पूरा इस पूरे खेल का कहीं न कहीं खुलासा किया है किस तरह से अब एवियम के बजाए और किस किस तरह से खेल करने की कोशिश इस सेलेक्शन में खासत दोर से की गई पांच और आज अधिकारी हैं, उनके वोट को किस तरह से डलवाया गया है अधिकारियों के जरी और वो कितनी संक्चिया में खास्तोर से आर्मी पर्सनल्स को का नाम जो है वोटर लिस्ट में डाला गया है, यह एक बड़ा खेल सामने आ रहा है जो इन्होंने उसका खुलासा करने की कोशिश की, शुक्या आपको हमारी कोशिश कैसे लगी दरूर बताए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इसके साथ ही बैल आइकन दरूर दबाएं, अगर आप वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो भी करें, धन्य करेंग झाम झान ना भीडियो फेस्टीश जह से लिएज क Coc